हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं प्रवीण लड्डा टीम CLC आपका इस सेशन में स्वागत करता हूं। ये हमारा DCM Test Series NEET 2022 का मेजर टेस्ट सीरीज का मेजर पेपर नंबर 3 है। इसका जो सेक्शन है इसमें सेक्शन ए और सेक्शन बी है। आपके सेक्शन ए में 35 क्वेश्चंस है और सेक्शन बी में 15 क्वेश्चंस है। So this sections contain 35 multiple choice question. Section A की बात हो रही है। All questions are compulsory to attempt. You will be awarded 4 marks for correct answer and minus 1 mark for incorrect answer. Unanswered questions will be given no marks. तो स्टार्ट करते हैं हम सेक्शन ए। तो देखिए सेक्शन ए में आपको क्वेश्चन नंबर 1 है, the resultant of A and B vectors makes angle alpha with A with A and B with alpha angle and beta angle. तो यहां पर ए तथा बी का परिणामी ए के साथ अल्फा, बी के साथ बीटा कोण बनाता है, तब ए बी क्रमशः ए तथा बी के परिमाण है। तो आपको अल्फा बीटा का ए बी के साथ क्या संबंध है? तो क्वेश्चन इस तरह से देखो, ये आपका है ए सदिश और ये है बी सदिश। इसका कोई एंगल होगा, दो वेक्टर हमेशा एक ही प्लेन में होते हैं, तो इनका जो रिजल्टेंट है वो ये है रिजल्टेंट आर वेक्टर। अब ये आर वेक्टर बोल रहा है यहां पर कि जो रिजल्टेंट है परिणामी वो ए के साथ अल्फा और बी के साथ ये बीटा एंगल बना रहा है। तो रिजल्टेंट वेक्टर हमेशा उसके पास में होता है जिसका मैग्नीट्यूड ज्यादा है। तो if A greater than B है, मींस अगर ए का मैग्नीट्यूड बी के मैग्नीट्यूड से ज्यादा है तो ये इसकी तरफ झुक जाएगा, इसकी तरफ झुकेगा तो अल्फा की वैल्यू क्या होगी आपकी, कम होगी, और बीटा की वैल्यू क्या होगी, ज्यादा होगी। तो यहां पर if A greater than B, if A greater than B तो अल्फा जो होगा वो बीटा से क्या होगा, कम होगा। तो राइट आंसर है option 3। Next question, a moving proton perpendicularly enter into a uniform magnetic field according to diagram. देखिए आपको एक गतिमान प्रोटॉन एक समान चुंबकीय क्षेत्र में लंबवत चित्रानुसार प्रवेश करता है। तो ये लंबवत चित्रानुसार प्रवेश कर रहा है, ऐसे आया और ये ऐसे बाहर निकलेगा। तो यहां पर जो मैग्नेटिक फील्ड है वो परपेंडिकुलर पेज के परपेंडिकुलर इनवर्ड डायरेक्शन में, ये प्रोटॉन जो है पॉजिटिव चार्ज यहां पर एंटर करेगा। तो हमें पता है जब ये मैग्नेटिक फील्ड में एंटर करता है, जिस एंगल से ये मैग्नेटिक फील्ड में एंटर करता है उसी एंगल से ये बाहर निकलेगा। तो यहां पर बोला है magnetic field according to diagram, तो then what will be the emergent angle of proton with line AB. तो प्रोटॉन का रेखा एबी के साथ बाहर निकलने वाला कोण क्या होगा? तो ये एंगल यहां पर ये 60 है, तो ये भी क्या होगा, 60 होगा। तो रेखा एबी के साथ कितना एंगल बनाएगा? तो राइट आंसर होगा 60 degree, that is option 2।
Next question, a vector A when added to the vector B, that is 3i plus 4j cap, yield a resultant vector that is in the positive y direction and has a magnitude equal to that of B. Find the magnitude of A. देखिए यहां पर जब सदिश A एंड सदिश B के साथ जोड़ा जाता है, एक नया परिणामी सदिश Y दिशा में उत्पन्न होता है, तो जिसका परिमाण B के बराबर है तो A का परिमाण होगा। तो यहां पर जब सदिश A सदिश B के साथ जोड़ा गया है तथा एक नया परिणामी सदिश धनात्मक y दिशा में यानी कि j cap दिशा में उत्पन्न होता है जिसका परिमाण b के बराबर है, तो A का क्या होगा? तो भाई resultant vector A plus B आप करते हैं तो जो परिणामी होगा वो किस दिशा में होगा? Y दिशा में होगा और उसका परिमाण b के बराबर होगा। तो P का परिमाण देखें तो 3 का स्क्वायर प्लस 4 का स्क्वायर, अंडर रूट करेंगे तो 5 आ जाएगा, 5, और डायरेक्शन क्या है? धनात्मक y Disha, that is j cap. तो A वेक्टर B आपको दिया हुआ है 3i plus four j cap five j cap. तो A वेक्टर जो होगा इसको रीअरेंज करें, ये उस तरफ गया तो j cap minus three i cap, तो j cap minus three i cap ये हो गया। आपको इसका मैग्नीट्यूड पूछा है तो मैग्नीट्यूड निकालेंगे, तो मैग्नीट्यूड मींस परिमाण, एक का एक का स्क्वायर एक माइनस तीन का नाइन, तो यह आया अंडर रूट टेन। तो राइट आंसर है option 1। Next question, a block of mass 2 kg is placed on the floor. The coefficient of static friction is 0.4. If a force of 2.8 Newton is applied on the block parallel to the floor, the force of friction between the block and floor, taking G equals to this value 10, G की वैल्यू 10 ले। तो देखो क्वेश्चन में 2 किलोग्राम का एक गुटका जमीन पे रखा है, इस तरह से ये 2 किलोग्राम का एक गुटका जमीन पर रखा है। स्थिति घर्षण गुणांक म्यू एस आपको गिवन है 0.4 गिवन है। नाउ जमीन के समांतर ब्लॉक पर 2.8 न्यूटन बल आरोपित किया जाता है। तो ये जो आप बाह्य बल लगा रहे हैं 2.8 न्यूटन लगा रहे हैं, तो ब्लॉक व जमीन के मध्य घर्षण होगा। तो यहां जो फ्रिक्शन की वैल्यू क्या होगी, तो देखिए सबसे पहले हम ये चेक करेंगे क्या ये ब्लॉक स्लाइड करेगा यहां रेस्ट पोजीशन पे रहेगा। तो इसके लिए हम इसके लिए लिमिटिंग फ्रिक्शन यानी कि सीमांत घर्षण निकालेंगे। तो सीमांत घर्षण लिमिटिंग फ्रिक्शन इक्वल्स टू होता है mu S multiply by N, यहां एन अपर डायरेक्शन में, और ये किसके इक्वल होगा, टू जी के इक्वल होगा, एन नीचे टू जी, तो म्यू एस की वैल्यू तो 0.4 और एन की वैल्यू टू जी, G की वैल्यू 10 लेंगे तो यह आया आपका 8 न्यूटन। 8 न्यूटन यहां पर लिमिटिंग फोर्स है। ये ऑब्जेक्ट तब तक मूव नहीं करेगा जब तक कि आप 8 न्यूटन फोर्स एटलीस्ट नहीं लगाएंगे। 8 न्यूटन फोर्स के बाद ये मोशन में आएगा, तो इस समय यहां पर जो फोर्स है वो आपका 8 न्यूटन से कम है, तो इस समय ये रेस्ट पोजीशन पर रहेगा और रेस्ट पोजीशन में स्टैटिक फ्रिक्शन, और स्टैटिक फ्रिक्शन जो होता है वो अप्लाइड फोर्स के इक्वल होता है, तो यहां स्टैटिक फ्रिक्शन लगेगा और वो अप्लाइड फोर्स यानी कि 2.8 न्यूटन के इक्वल होता है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन 1, 2.8 न्यूटन। नेक्स्ट, नेक्स्ट है a block of mass m is placed on a smooth inclined plane of inclination theta with the horizontal. The inclined plane is accelerated horizontally so that the block does not slide down. What is the vertical force exerted by the inclined plane on the block? देखिए क्वेश्चन में आपको क्या दिया हुआ है, क्षैतिज से थीटा कोण वाले एक चिकने नत्तल, ये एक आपका चिकना नत्तल है, क्षैतिज से थीटा कोण वाले एक चिकने नत्तल पर एक एम द्रव्यमान का ब्लॉक रखा हुआ है। ये स्मूथ सरफेस है, ये एम द्रव्यमान का ब्लॉक रखा हुआ है। नत्तल इस प्रकार त्वरित है कि ब्लॉक इस पर फिसलता नहीं है, तो ये यहां पर इस डायरेक्शन में त्वरित है, तो इस पे सूडो फोर्स इधर ले लेते हैं, ये एम जी और ये आपका एन, ठीक है। अब नत्तल द्वारा ब्लॉक पर आरोपित ऊर्ध्वाधर बल है, तो देखिए भाई यहां पर ऊर्ध्वाधर बल क्या है, नत्तल द्वारा आरोपित, तो नत्तल द्वारा ब्लॉक पर आरोपित ऊर्ध्वाधर बल, तो ऊर्ध्वाधर बल तो जो है वो तो एम जी, ठीक है। ये इस दिशा में भी आप इसके कंपोनेंट करें तो इस तरफ ये एंगल थीटा हो गया एन कोस थीटा और इस तरफ हो गया एन साइन थीटा। तो आप देखें यहां पर जो ऊर्ध्वाधर दिशा में जो बल लग रहा है वो तो क्या लग रहा है, सिर्फ एम जी ही लग रहा है। क्षैतिज दिशा में संतुलित है, ऊर्ध्वाधर दिशा में संतुलित है, एन कोस थीटा किससे संतुलित होगा, एम जी से बैलेंस्ड हो रहा है। तो यहां पे नत तल द्वारा ब्लॉक पर आरोपित ऊर्ध्वाधर बल जो है वो तो सिर्फ एम जी है। तो यहां पर ये vertical force exerted by the inclined plane on the block that is only mg। तो राइट आंसर होगा option 3। Next question, if the kinetic energy of a particle becomes 4 times its initial value, then the new momentum will be more than its initial momentum by. देखिए क्वेश्चन में आपको गिवन है, यदि कण की गतिज ऊर्जा प्रारंभिक मान की 4 गुना हो जाती है तब इसका नया संवेग प्रारंभिक संवेग से कितना अधिक होगा। तो देखिए संवेग का काइनेटिक एनर्जी के साथ रिलेशन होता है P equals to under root two M kinetic energy that is E K. Kinetic energy of particle become 4 times. तो अब आपका ये तो P initial हो गया, अब P final टू, मास वही है। Now kinetic energy of particle becomes four times, तो काइनेटिक एनर्जी आपकी इनिशियल की फोर टाइम्स होगी, फोर टाइम्स ऑफ ई के। तो आप देखें पी फाइनल इक्वल्स टू ये फोर का अंडर रूट टू, टू और पी इनिशियल हो गया, यानी कि इनिशियल का क्या हो गया, पी फाइनल जो है इनिशियल का डबल हो गया। तो इसका कितना अधिक होगा, तो यानी कि ये क्या हो गया, डबल हो गया, तो हंड्रेड परसेंट वृद्धि हो गई। तो यहां पर आएगा इट्स इनिशियल मोमेंटम जो था उससे अब क्या हो गया, डबल हो गया, तो हंड्रेड परसेंट चेंजेस हो गया। तो राइट आंसर होगा option two. Next question, next question, a solid sphere of mass m and radius r rolls without slipping at uniform velocity v along a straight line over a horizontal surface. The total kinetic energy of the sphere is. देखिए आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है एक m द्रव्यमान व r त्रिज्या का एक ठोस गोला, ये एक m द्रव्यमान व r त्रिज्या का एक ठोस गोला है। ये क्षैतिज तल पर, ये क्षैतिज तल पर एक सरल रेखा के अनुदिश एक समान वेग v से बिना फिसले लोटनी गति कर रहा है, यानी कि शुद्ध लोटनी गति कर रहा है, तो गोले की कुल गति ऊर्जा होगी। तो जो टोटल काइनेटिक एनर्जी होती है शुद्ध लोटनी गति में, गति ऊर्जा प्लस घूर्णन गति ऊर्जा, तो ये होगी one by two M V square one plus K square upon R square. अब हमें इसकी K square upon R square, तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है two by five M R square that is equal to M K square के इक्वल। तो यहां से K square upon R square की वैल्यू जो आ रही है that is two by five, ये वैल्यू इसमें पुट कर दें तो one by two M V square one plus two by five, तो ये आपका हो गया one by two multiply by seven by five M V square. तो सिंप्लीफाई करेंगे तो zero point seven M V square आ रहा है। तो राइट आंसर होगा option three. Next question, next है if earth is suppose to be a sphere of radius r, if G30 is the value of acceleration due to gravity at latitude of 30 degree and G at equator, the value of G minus G30 magnitude is. देखिए आपको क्वेश्चन में गिवन है, यदि पृथ्वी को आर त्रिज्या का एक गोला माना जाए तो यदि 30 डिग्री अक्षांश पर गुरुत्व त्वरण के कारण G30 तथा भूमध्य रेखा पर G हो तो G minus G thirty का मान क्या होगा। तो देखो ये अर्थ है, पोल पर जो है जी जी पी होगा, ठीक है। ये इसका इक्वेटर, यहां पर इक्वेटर पे दिया हुआ है आपको जी दिया हुआ, और ये लेटीट्यूड आपका होता है लैम्डा। तो किसी भी पोजीशन पे सपोज करो यहां पर ये जी आपको गिवन है, that is ji dash, तो इसके लिए रिलेशन होता है G dash equals to G at pole minus omega square radius R cos square lambda, ये रिलेशन होता है, ठीक है। अब सबसे पहले हम जी थर्टी निकाल लेते हैं। जी थर्टी कितना है, तो जी थर्टी मीन्स आप लैम्डा की वैल्यू थर्टी, तो ये जी थर्टी डिग्री पे जी एट पोल वही रहेगा, omega square R cos thirty, root three by two का स्क्वायर करेंगे तो that is three by four आ गया। This is equation number one. Now अब हम बात करते हैं जी एट इक्वेटर। तो यहां पर G at equator that is G, ये होता है G at pole minus omega square R, और यहां पर इक्वेटर पर लेमडा की वैल्यू क्या होगी, जीरो, कोस जीरो की वैल्यू वन, तो ये कोस स्क्वायर जीरो, तो G minus G, G equals to G P minus omega square R. अब आपको निकालना है जी माइनस जी थर्टी, तो जी माइनस जी थर्टी का मैग्नीट्यूड, तो यहां पर आप मैग्नीट्यूड की बात करें तो जी ये तो हो रहा है G P minus omega square R, और जी थर्टी ये वाला, तो ये minus G P minus minus plus three by four omega square R, ये कैंसिल, इसका मैग्नीट्यूड लेंगे, नेगेटिव में आएगा, उसका मैग्नीट्यूड लेंगे तो आएगा one by four omega square R. तो राइट आंसर है option one. Next question, find the centre of mass of a uniform L shaped lamina, a thin plate with respect to O as shown in figure. The mass of the lamina is 3 kg. देखो चित्र में दर्शाए गए एल आकृति की प्लेट का ओ के सापेक्ष द्रव्यमान केंद्र होगा। प्लेट का द्रव्यमान 3 किलोग्राम है। देखिए आपको यहां पर ये एक प्लेट दी हुई है, आपको इसका द्रव्यमान केंद्र ज्ञात करना। तो आप इसका क्या करेंगे, ऐसे टू पार्ट्स में डिवाइड कर लें। एक पार्ट आपका ये वाला हो गया, एक पार्ट ये हो गया, तो ये तो आपका बन गया रेक्टेंगल और ये बन गया आपका स्क्वायर, क्योंकि ये साइड आपकी टू है, ये वन है, तो ये भी वन मीटर होगी, ये टू मीटर होगी। अब यहां पर इसका सेंटर ऑफ मास इस वाले का ये यहां पर होगा, इसके कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, तो आप इसके कोऑर्डिनेट्स देखें तो ये ओरिजिन लिया तो ये वन और ये वन बाई टू, तो one comma one by two ये इसके कोऑर्डिनेट्स हो गए।
ठीक, चलिए इसके सेंटर ऑफ मास के कोऑर्डिनेट्स देखें तो ये तो हो गया वन, वन का हाफ हो गया वन बाई टू, तो इसके कोऑर्डिनेट्स वन बाई टू और ये one plus one by two that is three by two, ये कोऑर्डिनेट्स आ गए। अब आपको एक्ससीएम निकालना, तो एक्ससीएम इक्वल्स टू ये होता है A one X one plus A two X two upon A one plus A two. चलिए एक्ससीएम निकालते हैं, हम इसका एक्ससीएम कैलकुलेट करें तो ए वन इसका एरिया, तो ये टू मल्टीप्लाई बाय वन टू, इसका एक्स कोऑर्डिनेट कितना है वन प्लस इसका एरिया ये हो गया वन मल्टीप्लाई बाय वन और इसका एक्स कोऑर्डिनेट कितना है one by two upon total area two plus one that is three, तो two, two plus one by two तो ये हो गया five by two multiply by three, तो ये आ गया फाइव बाई सिक्स। सेम इसे ही आप वाईसीएम निकालते हैं, तो ये Y C M equals to A one Y one plus A two Y two upon A one plus A two. तो हम यहाँ पर एरिया तो वही रहेगा इसका टू, इसका वाई वन कितना हो गया one by two, one by two plus इसका एरिया वन और coordinates three by two upon A one plus A two, तो टू प्लस वन ये वन, तो one plus three by two upon three, तो ये आपका फाइव बाई सिक्स आ गया। तो ये फाइव बाई सिक्स आ गया एक्सीएम वाईसीएम, तो राइट आंसर है option one. Next question, the angular frequency of motion whose equation is given four d square by dt square plus nine y equals to zero, where y is a displacement and t is time. देखिए आपको एक कण की गति की समीकरण दी हुई है four d square upon d t square plus nine y equals to zero, जहां y विस्थापन t समय है, तो इसकी कोणीय आवृत्ति होगी। तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, देखो ये d square y upon d t square four plus nine upon four y equals to zero, four common लेके जीरो में डाला तो ये आ गया। अब आप इसको कंपेयर करें तो a प्लस ओमेगा स्क्वायर ये a हो गया, ठीक है, y zero. तो आप देखें ओमेगा इक्वल्स टू क्या हो रहा है, under root nine by four means three by two. तो कोणीय आवृत्ति यही है, ठीक है, तो आंसर होगा इसका थ्री बाई टू, तो राइट आंसर हो गया इसका option three. Next question, the third overtone of a closed organ pipe is equal to second harmonic of an open organ pipe, then the ratio of their length is equal to.
देखिए आपको दिया हुआ है बंद ऑर्गन पाइप के तीसरे अधिस्वरक की आवृत्ति खुली ऑर्गन पाइप के दूसरे स्वरक की आवृत्ति के बराबर है, तो इनकी लंबाइयों का अनुपात होगा। तो देखिए क्वेश्चन करते हैं हम, हम पहले लेते हैं क्लोज ऑर्गन पाइप। तो ये आपने क्लोज ऑर्गन पाइप लिया, इसकी लेंथ है एल वन। तो थर्ड ओवरटोन क्या होगी इसकी? इसकी थर्ड ओवरटोन जो है that is N three equals to, first होती है वी अपॉन फोर एल, ये तो फंडामेंटल। फर्स्ट ओवरटोन होती है आपकी three V upon four L, फिर फाइव वी, फिर सेवन। तो ये seven V upon four L one, ये आया आपके फंडामेंटल, ठीक है। ये आपके आ गई थर्ड ओवरटोन आ गई। अब ये क्लोज हो गया, अब ओपन की बात करें तो ओपन का जो सेकंड हार्मोनिक होगा उसकी लेंथ होगी एल टू, तो ये इसकी जो फ्रीक्वेंसी होगी N two equals to two V upon two L two होगा, ये दोनों इक्वल हो जाएगा। तो यहां पर N three equals to N two बोला है तो इक्वल कर दो, seven V upon four L one, ये कैंसिल हो गया, तो V upon L two, V से we cancel, तो L one upon L two equals to क्या आ रहा है, सेवन बाई फोर आ रहा है। तो राइट आंसर है ऑप्शन वन। नेक्स्ट, नेक्स्ट है water and mercury are filled in two cylindrical vessels up to same height. Both vessels have hole in the wall near the bottom. The velocity of water and mercury coming out of the holes are V1 and V2 respectively. तो क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है दो बेलनाकार पात्रों में समान ऊंचाई तक पानी तथा पारा भरा हुआ है। दो, दो बेलनाकार पात्र समान ऊंचाई तक रखा है, ये दोनों बेलनाकार पात्र हो गए, एक जैसे पात्र हो गए, समान ऊंचाई तक पानी, तो इसमें तो वाटर हो गया और इसमें मरकरी हो गया, ये मरकरी हो गया। दोनों पात्रों के पेंदे के निकट एक छिद्र है, तो यहां पर भी क्या है, एक होल बना रखा है और यहां पर भी होल बना रखा है। दोनों की हाइट सेम है, एच और एच, दोनों में डिफरेंट लिक्विड फिल किया हुआ। इन छिद्रों से बाहर आते हुए पानी के वेग V1 V2 होगा, तो इससे जो V1 है और इससे बाहर आएगा वो V2 है, तो मैं पता है V equals to होता है under root two G H. यहाँ G दोनों के लिए सेम है, H same है, यहाँ पर डेंसिटी जो दोनों की है वो डिफरेंट है। जो इसकी डेंसिटी होती है वो इसकी 13.6 टाइम्स होती है, मरकरी की वाटर से 13.6 टाइम्स होती है, लेकिन डेंसिटी का कोई रिलेशन ही नहीं होगा यहाँ पर। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा दोनों में इक्वल होगी, V1 equals to V two.
Next, an incompressible liquid flow through a horizontal tube as shown in figure, then the velocity v of the fluid is. देखिए आपको यहाँ पर ये एक ट्यूब दिया हुआ है जिसमें एक असंपीड़ित द्रव को क्षैतिज ट्यूब में बहता हुआ दर्शाया गया, तो द्रव का वेग v होगा। तो यहाँ पर इसका एरिया दे दिया A, वेग दे दिया, यहाँ एरिया दे दिया A, वेग दे दिया इस पे, यहाँ एरिया दे दिया 1.5 है, तो इसका वेग क्या होगा। तो हम यहाँ पर ये जो है Q1, ये Q2 plus Q3 के इक्वल होगा। तो यहां से आ रहा है Q1, ये है प्रवाह की दर, रेट ऑफ फ्लो, ये किसके इक्वल होगा Q2 plus Q3। Q क्या होता है A1 V1, यहाँ A1 V1, ये आपके A2 V2 plus A3 V3 के इक्वल होगा। A1 तो ये A multiply by 3, A1 V1 ये हो गया A1 V1। यहां पर क्या होगा, ये A multiply by ये V2 कितना हो गया 1.5 प्लस ये कितना हो गया एरिया 1.5, और हमें V निकालना है, तो ये इस तरफ आएगा, रीअरेंज करेंगे तो ये 1.5 A 1.5 V, 1.5 से तो ये 1.5 से इसका एरिया है, तो ये कैंसिल हो गया 1.5 है, तो V की वैल्यू क्या आ रही है 1 आ रही है। तो राइट आंसर हो जाएगा option 3, 1 metre per second. Next question, in a hydraulic lift used at service station, the radius of the large and small pistons are in the ratio of 20 to 1. What height placed on the small piston, what weight placed on the small piston will be sufficient to lift a car of mass 1500 kilogram. देखिए क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है सर्विस स्टेशन पे काम आने वाले किसी हाइड्रोलिक लिफ्ट के लिए बड़े और छोटे पिस्टन की त्रिज्याओं में 20 अनुपात 1 का अनुपात है। 1500 किलोग्राम द्रव्यमान की कार को उठाने के लिए छोटे पिस्टन पे भार रखना पड़ेगा। तो देखिए इस तरह से ये हाइड्रोलिक लिफ्ट है, इधर एक पिस्टन, इधर एक पिस्टन। अब इस पर जो है कार जो है उसका द्रव्यमान है 1500 किलोग्राम, इधर रेडियस है R2, ठीक है, इधर रेडियस है R1। आप इस पे कितना भार रखेंगे, हमें भार निकालना है द्रव्यमान में, तो कितना द्रव्यमान इस पे रखेंगे, तो यहां हमें जो द्रव्यमान रखेंगे m, वो हमें निकालना है। आंसर जो है किलोग्राम की फॉर्म में। तो देखिए हमें पता है यहां पर जो प्रेशर जनरेट होता है वो इस पर सेम ट्रांसफर होता है, तो यहां पर जो प्रेशर होगा, जो प्रेशर यहां से जनरेट होगा वो उस पर उतना ही प्रेशर एग्जैक्ट होता है। Pressure equals to force upon area. तो यहां पर जो फोर्स एग्जैक्ट हो रहा है वो F1, area है यहाँ का A1, That equals to यहां पर जो फोर्स एग्जर्ट होगा that is F two और एरिया क्या हो गया ए टू। हमें एफ वन फाइंड आउट करना है, तो ये एफ वन इक्वल्स टू ये F two multiply by A one upon A two. A one क्या हो गया pi R one square pi R two square, pi से पाई कैंसिल हो गया, रेडियस गिवन है। अब एफ टू की बात करें तो यहां पर एफ टू क्या हो गया fifteen hundred G, R one, R one जो है वन जो है इसकी रेडियस are to तो ट्वेंटी गिवन है, ट्वेंटी टू वन, तो ये वन अपॉन ट्वेंटी का स्क्वायर, तो एफ वन जो आएगा वो one five double zero twenty multiply by twenty और ये जी, ये इनसे कैंसिल हो गया, तो ये आ रहा है F one fifteen by four G. तो मास जो हो जाएगा, मास जो इस पे रखेंगे that is fifteen by four, तो वो आएगा थ्री पॉइंट सेवन फाइव किलोग्राम। तो राइट आंसर हो रहा है that is option one. Next question, एक capillary tube is filled with liquid up to height of fifty centimetre. The reading when the capillary tube is tilted to an angle of forty five degree is. देखिए आपको एक केश नली में पचास सेंटीमीटर तक द्रव भरा हुआ है, यदि केश नली को पैंतालीस डिग्री कोण पर झुकाया जाए तो पाठ्यांक होगा। तो देखो भाई कैसे, ये केश नली है, ठीक है, इसके अंदर ये जो है किसी लिक्विड के अंदर, ये यहां पर इसके अंदर जो लिक्विड है ये पचास सेंटीमीटर हाइट तक लिफ्ट हो रहा है। अब आप इसको ऐसे टिल्टेड कर देते हैं तो वर्टिकल हाइट तो उतनी ही रहेगी आपकी। अब ये बोल रहा है केश नली को 45 डिग्री कोण पर झुकाया, यानी कि वर्टिकल से 45 डिग्री एंगल, ठीक है, तो ये 45 है, ये हाइट तो आपकी एच ही रहेगी, वही रहेगी 50। तो ये लिक्विड इसके अंदर अब किस लेंथ तक होगा, तो इसका इस तरफ component L cos 45 equals to H ही रहेगा, तो L इक्वल्स टू कितना हो गया, cos 45 की वैल्यू वन बाई रूट टू और h की वैल्यू 50, तो ये 50 रूट टू हो जाएगा। तो इसके अंदर जो लिक्विड की लेंथ होगी वो हो जाएगी 50 रूट टू। तो राइट आंसर है option two. Next, one gram of ice at zero degree centigrade is added to five gram of water at ten degree centigrade. Final temperature of the mixture is. आपको यहां पर जीरो डिग्री सेंटीग्रेड की एक ग्राम बर्फ और दस डिग्री सेंटीग्रेड वाले पांच ग्राम जल में मिलाया जाता है, तो इस मिश्रण का अंतिम ताप क्या होगा। तो देखिए आपने ये बर्फ ली, ये बर्फ, ये 10, ये है 1 ग्राम आइस, ये 0 डिग्री सेंटीग्रेड पर आप इसको मिक्स कर रहे हैं किसके साथ, 5 ग्राम जल, 5 ग्राम जल जो कि कितने टेम्परेचर पे है, 10 डिग्री सेंटीग्रेड पे। अब आप जब इनको मिक्स करेंगे तो ये तो हीट लूज करेगा और ये हीट गेन करेगा। हम इनको एक कॉमन टेम्परेचर तक लेके चलते हैं, तो चलो हम इसको 0 डिग्री सेंटीग्रेड तक लेके चलते हैं। तो यहां पर ये आपका जो हीट एब्जॉर्ब करेगा वो होगा Q equals to, आप 1 ग्राम आइस को 1 ग्राम जल 0 डिग्री सेंटीग्रेड में कन्वर्ट करेंगे तो ये हो गया एम एल एफ। एम की वैल्यू 1, एल एफ हो गया आपका 80 कैलोरी पर ग्राम। तो ये 80 कैलोरी इसको चाहिए इस स्टेट तक आने में। अब यहां पर हम इसको भी क्या करते हैं, सेम स्टेट तक लेके जाते हैं। तो इसको 5 ग्राम जल को 10 डिग्री सेंटीग्रेड से 0 डिग्री सेंटीग्रेड तक लाएंगे तो ये कितनी हीट रिलीज करेगा, that is Q two equals to M S delta T. M कितना है 5, एस इसका होता है 1 और डेल्टा टी है 10। तो देखो ये 50 कैलोरी ही इसको रिलीज कर पाया, ये 50 कैलोरी और इसको चाहिए 80 कैलोरी, तो यहां पर ये पूरी तरह से इसको मेल्ट नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो इसको पूरी तरह से मेल्ट नहीं कर पाएगा, लेकिन इसमें क्या होगा, कुछ पार्ट आपका जल रहेगा 0 डिग्री सेंटीग्रेड पे और कुछ पार्ट रहेगा आइस 0 डिग्री सेंटीग्रेड पे, क्योंकि यहां पर ये इस पे 50 कैलोरी ही आपकी मिल रही है और इसको चाहिए कितनी, 80 कैलोरी, तो ये पूरी तरह से मेल्ट नहीं होगा। तो राइट आंसर होगा मिक्सचर होगा आइस और वाटर का 0 डिग्री सेंटीग्रेड का। Right answer option 3। Next question, rate of heat flow through a cylindrical rod is H1. Temperature of ends of rods are T1 and T2. If all the dimension of rod becomes double and temperature remains same and rate of heat flow become H2, then देखिए आपको यहां पर किसी बेलनाकार छड़ में ऊष्मा प्रवाह की दर H1 व छड़ के सिरों पर तापमान T1 T2 है। जैसे कि ये बेलनाकार छड़ होगी, इसके सिरों पर तापमान ये T1 ये T2 हो गया। अब ये जो है जो हीट फ्लो हो रही है that is H1 है स्टेडी स्टेट में। तो ये H1 जो होता है ये होता है के ए बाई इसकी लेंथ होगी L और temperature difference T1 minus T2, ये रिलेशन होता है, ठीक है। अब बोला यदि तापमान को नियत रखते हुए, तापमान नियत रखा, छड़ की सभी विमाएं दुगनी कर दें, यानी कि आप हर एक जो विमा है यानी कि लेंथ को डबल कर दिया, तो एरिया कितना होगा? एरिया क्या होता है? लंबाई इंटू लंबाई होता है, यानी कि इसका क्या होता है, एरिया जो है स्क्वायर में होगा तो वो फोर टाइम्स हो जाएगा। तो विमाएं दुगनी कर दी जाए तो उष्मा प्रवाह की दर H2 क्या होगी? तो आपने अब H2 क्या होगा, तो भाई पदार्थ तो वही रखा कि थर्मल कंडक्टिविटी वही रहेगी, एरिया आपने जो है वो फोर गुना कर दिया, चार गुना कर दिया, फोर टाइम्स कर दिया, तो ये लेंथ डबल की तो ये फोर ए हो गया और लेंथ टू एल हो गया, ये टेम्परेचर वही रखा है। अब डिवाइड कर दें इसको, तो डिवाइड करके सॉल्व करेंगे के ए एल ये टू टाइम्स, तो H two equals to क्या आएगा आपका, H2 है वो टू एच वन के इक्वल हो जाएगा, तो राइट आंसर हो जाएगा H two equals to two H one. आपका ये है, डिवाइड करेंगे सोल्व करेंगे तो H two equals to two H one, यानी कि हीट फ्लो आपकी डबल हो गई। नेक्स्ट, नेक्स्ट है volume versus temperature graph for a given mass of an ideal gas are shown in figure at two different values of constant pressure. What can be inferred about relation between P1 and P2? देखिए आपको नियत दाब के दो विभिन्न, दो भिन्न भिन्न मानों पर एक आदर्श गैस के दिए गए द्रव्यमान के लिए आयतन तापमान का ग्राफ चित्र में दर्शाया गया। P1 तथा P2 के बीच संबंध के संदर्भ में क्या अनुमान लगाया जा सकता है? तो देखिए भाई यहां पर यह समीकरण होती है PV equals to N, PV equals to N R T। तो दाब नियत है तो V equals to N R upon P, ये आपका ये T। तो VT graph का जो ढाल है वो ढाल आ रहा है ये, तो ढाल आपका ढाल इस प्रोपोर्शनल वन अपॉन पी आ रहा है। तो भाई जिसका दाब ज्यादा होगा उसका ढाल कम होगा, तो यहां पर इसका ढाल कम है तो P1 greater than P2 हो जाएगा, तो राइट आंसर है option one. Next, PV diagram of an ideal gas is as shown in figure. Work done by the gas in the process A B C D is. दिए गए पीवी आरेख में आदर्श गैस द्वारा ABCD प्रक्रम में किया गया कार्य होगा। तो हमें पता है पीवी ग्राफ का एरिया अंडर the curve आपको कार्य को बताता है, तो ये एरिया निकाल दें, तो ये एरिया निकालें तो देखिए ये आपका ये वाला एरिया कितना हो गया, तो ये तो पी नॉट और ये आपका टू we not, तो P naught multiply by two V naught, ये वाला एक एरिया आ गया। अच्छा ये वाला एरिया देखें हम, ठीक है, ये वाला पीवी ग्राफ का ये वाला एरिया देखें, ये पूरा एरिया, ठीक है, तो पीवी ग्राफ का ये वाला जो एरिया देखें तो इसमें क्या हो रहा है, ये वाला एरिया भी लो, तो ये वाला एरिया कितना होगा, ये P naught multiply by V naught, तो ये P naught multiply by V naught, दोनों को ऐड कर दो तो राइट आंसर आ जाएगा three P naught V naught.
तो राइट आंसर है option 3। Next, two sphere of radius r and 3r having charges 2 coulomb and minus 10 coulomb are placed apart. The electrostatic force acting between them is F. Both sphere comes in contact and are again placed at their original position. Then find the new electrostatic force in terms of F. देखिए क्वेश्चन में R तथा थ्री आर, थ्री आर त्रिज्या के दो गोले जिन पर, ये आपके दो गोले हो गए, ये तो हो गया आर त्रिज्या का और ये आपका हो गया थ्री आर त्रिज्या का। इस पर आवेश है 2 कूलम और इस पर कितना है माइनस दस कूलम आवेश। एक दूसरे से रखें, इनके मध्य कार्य जो बल है वो है F है। तो F कितना हो गया, F इक्वल्स टू K, आकर्षण का तो माइनस आ जाएगा, एक पर चार्ज 2, दूसरे पे 10, और दूरी मान लो इनके बीच की दूरी है आर स्क्वायर, ये आर स्क्वायर हो गया। तो इनके सेंटर्स के बीच का सेपरेशन स्मॉल are हो गया। ये बल लग रहा है। अब इनके मध्य कार्यरत जो बल लग रहा है वो एफ निकाल। अब इन दोनों को संपर्क में लाएंगे, इसी दूरी पे रखेंगे तो इनके बीच में चार्ज का रिडिस्ट्रीब्यूशन होगा। चार्ज का रिडिस्ट्रीब्यूशन तब तक होता है जब तक कि दोनों पर पोटेंशियल इक्वल नहीं होता। तो दोनों पर पोटेंशियल इक्वल कर दो भाई। तो आपने चार्ज का रिडिस्ट्रीब्यूशन किया, potential V one upon V two. तो अब जो चार्ज हो जाएगा वो आपका क्यू वन क्यू टू हो जाएगा। तो ये होगा के क्यू वन अपॉन इसकी रेडियस are. तो अब इस पे चार्ज हो गया क्यू वन, इस पे चार्ज हो जाएगा क्यू टू। तो के क्यू टू अपॉन इसकी रेडियस कितनी है थ्री आर, कैंसिल, ये कैंसिल। तो Q one upon Q two equals to क्या उतना हो गया थ्री हो गया। ठीक है, Q one upon Q two equals to three रहेगा। हमें पता है आइसोलेटेड सिस्टम का चार्ज क्या रहता है, कंजर्व रहता है। तो आपका Q one plus Q two की बात करें तो ये आपके Q one plus Q two equals to two minus ten, ये माइनस एट कुलाम ही रहेगा। तो आपको क्यू वन फाइंड आउट करना है। तो क्यू वन फाइंड आउट करें भाई, तो Q one upon Q one plus Q two, आप क्या कर रहे हैं, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर थ्योरम लगा रहे हैं थ्री अपॉन वन। तो Q one as it is, इसको नीचे ला ले जाके ऐड किया तो ये भी three upon three plus one, ये फोर हो गया। तो क्यू वन की वैल्यू आ रही है Q one equals to three by four multiply by Q one plus Q two minus eight, तो ये माइनस एट आ गया। ठीक है, तो यहां पर जो आपके चार्ज होगा Q one upon Q two, ये आपका, अ, वन इस टू थ्री होगा, उल्टा कर दिया ये यहां पर ये दोबारा देख लेते हैं हम। ये Q1 upon Q2 one is to three होगा, यहाँ थ्री इज टू वन नहीं, Q1 upon Q2 equals to one by three होगा। Q1 plus Q2 तो वही रहेगा, कितना total Q1 plus Q2 minus eight coulomb के इक्वल ही रहेगा, ठीक है। अब न्यूमरेटर डिनोमिनेटर थ्योरम लगाते हैं, तो Q1 ये as it is, Q1 plus Q2 ये, अ, 1 एज इट इज, ये 4, तो Q1 की वैल्यू कितनी आ गई, Q1 plus Q2 upon 4, ये है माइनस एट, तो minus eight by four means minus two coulomb, तो माइनस टू कुलाम इस पे आएगा, तो रिमेनिंग इस पे कितना आएगा, टोटल 8 में से माइनस सिक्स। तो अब जो फोर्स होगा एफ डैश, एक पे तो आ गया minus two coulomb, minus two coulomb इस पे आएगा, माइनस टू कुलाम, और इस पे कितना आएगा माइनस सिक्स कुलाम इस पे आएगा। ये इन पे चार्ज रह जाएगा आफ्टर कनेक्शन। इनको दोनों को टच किया, उसी सेपरेशन पे रखेंगे तो फोर्स कितना होगा, पॉजिटिव हो जाएगा क्योंकि दोनों नेगेटिव है, तो के माइनस टू कुलाम, ये माइनस माइनस इसका भी प्लस हो जाएगा, ये six coulomb upon R square, आप डिवाइड कर रहे हैं, ठीक है। तो एफ अपॉन एफ डैश, ये आर स्क्वायर से आर स्क्वायर, के से के कैंसिल हो गया, ठीक है। तो ये कुलाम लिखने की जरूरत है नहीं, यहाँ भी कुलाम से कुलाम कैंसिल हो गया, तो F upon F dash equals to minus two multiply by ten और टू मल्टीप्लाई बाई सिक्स, ये कैंसिल, तो माइनस फाइव बाई थ्री, तो एफ डैश इक्वल्स टू क्या आ रहा है, minus three F upon five, तो minus three F upon five, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन 3। नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए क्वेश्चन है, 1000 drops of same size are charged to a potential of 1 volt each. If they coalesce to form a single drop, its potential would be. समान आकार की 1000 बूंदों में प्रत्येक को 1 वोल्ट से आवेशित किया जाता है। यदि ये संलयित होकर एक बड़ी बूंद का निर्माण करती है तो इसका विभव होगा। देखिए भाई, ये आपके कई सारी ड्रॉप्स है, इस तरह से ये है आपकी 1000 ड्रॉप्स है, ठीक है। अब प्रत्येक पर विभव कितना है, 1 वोल्ट है। हमें पता है V इक्वल्स टू होता है K, ईच पे चार्ज मान लो Q है, तो ये K, Q और ईच की रेडियस है R, तो ये R हो गया। अब ये मिलकर एक नई ड्रॉप बनाएंगे तो एक बड़ी ड्रॉप होगी, उसकी रेडियस क्या हो जाएगी, कैपिटल R हो जाएगी। इस पे चार्ज कितना हो जाएगा, 1000 Q charge हो जाएगा। चार्ज कितना हो गया, 1000 Q हो गया, ठीक है। तो ये जो वॉल्यूम होगा आपका, बड़ी ड्रॉप का four by three pi r cube, thousand drops, एक ड्रॉप का four by three pi r cube, four by three pi cancel, तो आर इक्वल्स टू क्या आ रहा है, टेन स्मॉल are आ रहा है, आ रहा है। अब इस बड़ी ड्रॉप का जो पोटेंशियल है that is V dash equals to K, charge हो गया थाउजेंड क्यू और आर, कैपिटल आर आपका हो गया टेन आर, ये इससे कैंसिल हो गया, तो वी डैश इक्वल्स टू कितना हो गया, hundred K Q by R. Hundred K Q by R क्या होता है, ये एक छोटे ड्रॉप पर पोटेंशियल हो गया जो कि एक वोल्ट के इक्वल है, तो राइट आंसर हो जाएगा ये ऑप्शन थ्री। नेक्स्ट है, a parallel plate capacitor with plate separation D is charged with the help of a battery so that U naught energy is stored in the capacitor. A plate of dielectric constant K and thickness D is placed between the plates of capacitor while battery remains connected. The new energy of the capacitor will be. देखिए आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है, प्लेटों के बीच डी दूरी वाला समांतर प्लेट संधारित्र बैटरी की सहायता से इस प्रकार आवेशित किया जाता है कि संधारित्र में संग्रहित ऊर्जा you note है। ये आपके ब्लेड्स, ठीक है, ये बैटरी आपने कनेक्ट की हुई है, ठीक है, तो इस समय एनर्जी इसकी you note, इसके पास जो एनर्जी है ये बैटरी है प्लस माइनस we और एनर्जी है you note. Now के परावैद्युतांक व डी मोटाई की पट्टिका संधारित्र प्लेटों के बीच में डाली जाती है, यानी कि पूरा स्पेस ही आपने परावैद्युतांक से भर दिया, ठीक है। तो जबकि बैटरी अभी भी जुड़ी हुई तो संधारित्र की नई ऊर्जा होगी। तो देखिए यहां पर बैटरी जुड़ी हुई है तो क्या नियत रहेगा, वी नियत रहेगा। तो एनर्जी जो थी initially U naught equals to one by two C V square थी। अब आपने क्या किया, इसको अंदर डायइलेक्ट्रिक स्लैब प्लेस कर दिया, तो न्यू एनर्जी होगी यू, तो वन बाई टू we तो कांस्टेंट रहेगा, आपका जो सी है वो के टाइम्स इंक्रीज हो जाएगा, तो ये के सी और वी वही रहेगा, तो U equals to one by two C V square यानी कि U naught multiply by K, तो यह राइट आंसर होगा के you not. तो ये है option one right answer. Now next, a galvanometer gives full scale deflection with 0.2 ampere in its coil. The resistance of its coil is 10 ohm. How much shunt resistance is required to convert it into a ammeter to read current up to 1.8 ampere? देखिए आपको एक धारामापी कुंडली 0.2 एम्पियर पर पूर्ण स्केल विक्षेपण देती है। इसकी कुंडली का प्रतिरोध 10 ओम है। इसको 1.8 एम्पियर धारा परास के अमीटर में परिवर्तित करने के लिए आवश्यक शंट प्रतिरोध का मान होगा। तो ये इस तरह से ये गैल्वेनोमीटर, ठीक है। इस गैल्वेनोमीटर, इसकी कुंडली का प्रतिरोध 10 है, यानी कि गैल्वेनोमीटर का प्रतिरोध आपको दिया हुआ है 10 ओम। अब ये धारा मापी कुंडली 0.2 एम्पियर पे पूर्ण विक्षेपण देती है, यानी कि इसकी जो धारा परास है आई जी वो 0.2 एम्पियर दी हुई है। अब इसको 1.8 एम्पियर धारा परास के अमीटर में परिवर्तित करने के लिए आवश्यक शंट प्रतिरोध होगा। तो इसके लिए आप क्या करते हैं, यहां पर एक प्रतिरोध जोड़ दें। अब यहां पर ये हमें आर एस ही निकालना है, इस आर एस की वैल्यू क्या होगी निकालना है। तो अब यहां से जो धारा आएगी वो अब इसकी परास जो है ये अमीटर बन गया आपका, ये अमीटर बन गया। तो यहां से 1.8 एम्पियर आएगी। भाई इसमें तो कितनी जाएगी 0.2, तो रिमेनिंग कितनी जाएगी 1.6 इधर से जाएगी। ये दोनों पैरेलल में तो दोनों पर पोटेंशियल सेम रहेगा। तो ये आपके 0.2 मल्टीप्लाई बाय आर जी कितना है 10 इक्वल्स टू, इधर से जाएगा 1.6 मल्टीप्लाई बाय आर एस, दोनों पर पोटेंशियल इक्वल कर दो V equals to I R से। तो ये आपके R S equals to rearrange करेंगे तो ये इससे डेसिमल से डेसिमल कैंसिल हो गया, ये इससे 8 टाइम्स, तो ये 10 बाई एट यानी कि 5 बाई फोर। तो आंसर होगा ऑप्शन 3 1.25। तो राइट आंसर है option 3। Next question, there is a fixed potential difference between the two ends of a potentiometer. Two cells are connected in series in such a way that in first arrangement they help each other, whereas in the second arrangement they oppose each other. The balance point for these two combinations are obtained at 120 centimeter and 60 centimeter length respectively. The ratio of the EMF of the cell is. देखिए आपको क्वेश्चन में एक विभवमापी के दो सिरों के मध्य विभवांतर नियत है। दो सेलों को श्रेणी क्रम में इस प्रकार जोड़ा जाता है कि प्रथम स्थिति में एक दूसरे की सहायता तथा दूसरी स्थिति में ये एक दूसरे का विरोध करते हैं। दोनों स्थितियों में संतुलन बिंदु क्रमशः 120 और 60 सेंटीमीटर पर प्राप्त होता है। तो सेलों के विद्युत वाहक बलों का अनुपात क्या होगा? तो भाई आपने जो सेकेंडरी परिपथ है, द्वितीयक परिपथ है, उसके अंदर दो सेल जब श्रेणी क्रम में लगाते हैं और जब दोनों का साथ देते हैं, यानी कि दोनों के पॉजिटिव टर्मिनल एक ही तरफ है, तो उस समय दोनों के विद्युत वाहक बल का E1 plus E two equals to five L one ये होता है। तो यहां पर L1 आपको 120 दिया हुआ है, तो ये दोनों एड होंगे और ये फाइव एल वन यानी कि 120 हो जाएगा। This is equation number 1। अब आगे बोल रहा है कि अब ये जब एक दूसरे का विरोध करेंगे तो अब इन दोनों में जो अधिक विद्युत वाहक बल का उसका धनात्मक तो धनात्मक सिरे की तरफ और ऋणात्मक उसके विपरीत दिशा में कर देंगे। तो ये E1 minus E two विभव प्रवणता तो वही रहेगी क्योंकि वो तो प्राथमिक परिपथ पर निर्भर करती है, द्वितीय परिपथ पर निर्भर करती नहीं है। और इसका जो अब बैलेंस पॉइंट होगा, संतुलन बिंदु, वो 60 सेंटीमीटर पे प्राप्त हो रहा है, तो ये 60 सेंटीमीटर पर नई लंबाई होगी। दोनों को आप डिवाइड कर दें, ये दो क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो E1 plus E two equals to Two E one minus two E two, rearrange करें, ई टू इधर आएगा तो थ्री ई टू ये इधर आएगा तो बराबर ई वन, तो E one upon E two equals to three is to one, तो राइट आंसर हो जाएगा option two. Next question, in following figure current I increases regularly, then what will be direction of induced current inside AB? देखिए आपको एक ये डायग्राम गिवन है, एक फिगर गिवन है, तो निम्न चित्र में धारा आई में लगातार वृद्धि हो रही, तो ये एक वायर है, ये इस लूप के पास में रखा हुआ है, इसमें लगातार वृद्धि हो रही है, तो भुजा एबी में प्रेरित धारा की दिशा होगी। तो भाई लेंज का नियम लगाते हैं, यहां पर धारा की दिशा बढ़ रही है तो यहां पर अंदर की तरफ गुजरने वाले चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या भी क्या होगी, बी का मान भी बढ़ेगा। तो लेंज का नियम इस तरह से होगा कि इस लूप के अंदर प्रेरित धारा की दिशा इस प्रकार से होगी कि वो उसको क्या करेगा, अपोज करे, यानी कि विपरीत दिशा में होगी। तो इसके अंदर धारा ऐसे प्रेरित होगी I dash. तो बड़े लूप से देखा जाता है तो बड़े लूप में धारा ऐसे जाएगी, ठीक है, तो ये ऐसे आएगी, ये ऐसे, यहां से ये ऐसे आई, ऐसे आई, ये ऐसे आई, फिर इसमें ऐसे गई और यहाँ ऐसे बी जाएगी और फिर वापस ये ऐसे जाएगी, तो ये बंद लूप बन रहा है। तो इसमें आप देखेंगे इसमें धारा ए से बी जा रही है या बी से ए, तो आप धारा बढ़ा रहे हैं इस वायर के अंदर, तो इसमें जो प्रेरित धारा की दिशा होगी वो ए से बी होगी। राइट आंसर होगा option one. Next question, in an AC circuit the current is given by I equals to 5 cos 100 t and the AC potential is V equals to 200 sin 100 t volt. Then the power consumption is. आपको यहां पर ऐसी परिपथ में I दिया हुआ, V दिया हुआ, तो विद्युत शक्ति की खपत कितनी होगी? तो आपको पावर जो होगा वो होता है V R M S I R M S cos phi. अब देखो इसमें ये हम आर एम एस इससे निकाल लेंगे, I R M S V R M S इनसे निकालें, लेकिन अगर हम देखें यहां पर तो ये दोनों में फेज डिफरेंस फाई की वैल्यू कितनी है, पाई बाई टू है। कॉस कर्व साइन से पाई बाई टू लीड करता है, तो यहां पर कॉस कर्व जो साइन से पाई बाई टू लीड कर रहा है, तो ये वी आर एम एस की कोई भी वैल्यू हो, I R M S की कोई भी वैल्यू हो, फाई की वैल्यू क्या होगी, पाई बाई टू होगी, तो पावर कितनी होगी, जीरो होगी। तो यहां पर कितनी पावर डेवलप होगी, जीरो। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर।
Next question, pure inductance of 3 henry is connected as shown in figure below. The equivalent inductance of the circuit is. तो यहां पर इसका जो सर्किट का रेजिस्टेंस, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस होगा वो कितना होगा वो हमें फाइंड आउट करना। तो देखो 3 हेनरी के शुद्ध प्रेरकत्व में आपको ये 3 दिया हुआ है, 3 प्रेरकत्व दिया है, इसका तुल्य प्रेरकत्व निकालना है। तो हम इसको विभव नामांकन विधि से थोड़ा सिंप्लीफाई करें। तो ये ए और ये बी, हमें इसके तुल्य निकालना है। तो ये ए विभव, तो पोटेंशियल मार्किंग टेक्निक लगाई, ये भी ए पोटेंशियल पे आ गया, ये बी पोटेंशियल, तो ये भी आपका बी पोटेंशियल। आपको ए व बी के बीच में इक्विवेलेंट निकालना है। तो देखो ए व बी के बीच में एक एल, ये एक इंडक्टर हो गया, ये एक इंडक्टर हो गया, बी और ए के बीच में एक और इंडक्टर हो गया, ये एक और इंडक्टर हो गया, इन दोनों को यूज कर लिया। फिर ए और बी के बीच में एक और इंडक्टर हो गया, तो ये एक और इंडक्टर हो गया, ये भी एल, ये भी एल, ये भी एल। पैरेलल में क्या होता है, ये one upon L equivalent, one by L, one by L plus one by L, यानी कि थ्री बाई एल। तो एल इक्विवेलेंट कितना हो गया, एल बाई थ्री, एल की वैल्यू सबकी इक्वल है, थ्री अपॉन थ्री, तो ये आ गया वन हेनरी। राइट आंसर होगा ऑप्शन 1। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है, in an LCR series AC circuit the voltage across L, C and R is 10 volt each. If the inductor is short circuited, the voltage across the capacitor would become. देखो आपको किसी एलसीआर श्रेणी प्रत्यावर्ती परिपथ में एल, सी व आर प्रत्येक के सिरों पर वोल्टता 10 वोल्ट है। यदि प्रेरकत्व को लघुपथित कर दिया जाए तो संधारित्र के सिरों पर वोल्टता कितनी होगी ज्ञात करें। तो कुछ इस तरह से ही है, ये आपका एल, ये सी और ये आर, ये आपके श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं। ये मान लो ये आपने एक बैटरी इस पे लगाई हुई है, तो ये एल, ये सी, ये आर हो गया। अब वो बोल रहा है कि यहाँ पर सब पर 10 वोल्ट है, ये 10 वोल्ट, ये भी 10 वोल्ट और इस पे भी 10 वोल्ट। हमें पता है ये दोनों विपरीत कला में होंगे, ठीक है, तो ये एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, ये दोनों विपरीत दिशा में होंगे, तो यहाँ पर ये इसको कैंसिल कर देगी। तो इस समय पूरे परिपथ का जो होगा V इक्विवेलेंट आरोपित पूरे का कितना होगा, V इक्विवेलेंट है, यानी कि ये आपका 10 वोल्ट ही है, ठीक है। अब आप इसको शॉर्ट सर्किट कर देते हो, ये बरो ये बेकार कर देते हो, तो अब आपका क्या होता है, V equals to under root V C square plus V R square होगा। अब यहां पर इन दोनों पर सेम होगा, दोनों पर सेम होगा, ठीक है। अब टेन टेन ही होगा, तो ये V जो है ये तो हो गया आरोपित 10, ठीक है, और VC और VR सेम है, तो यहां पर हम लिख सकते हैं two V C square, बहुत साइड स्क्वायर करें 100, टू वी सी स्क्वायर, तो ये आपके V C square equals to hundred by two, तो वी सी इक्वल्स टू क्या आ गया टेन बाई रूट टू, तो यह आंसर होगा right answer ten by root two volt.
नेक्स्ट है, in a photoelectric experiment with light of wavelength lambda, the maximum kinetic energy of electron is K. If this wavelength is changed to n lambda, here n is less than 1, the kinetic energy of the fastest limited electron will be. देखिए आपने एक फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव में प्रयुक्त तरंगदैर्ध्य लैम्डा है और उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन की अधिकतम गतिज ऊर्जा जो है के है। यदि तरंगदैर्ध्य को एन लैम्डा कर दिया, यहाँ एन की वैल्यू एक्स से कम है, यानी कि आपने तरंगदैर्ध्य डिक्रीज कर दी। तरंगदैर्ध्य डिक्रीज करेंगे तो उसकी ऊर्जा जो होगी, आपतित फोटोन की ऊर्जा, वो क्या हो जाएगी, बढ़ गई, ऊर्जा बढ़ गई। ऊर्जा बढ़ेगी तो यहाँ पर आपके जो गतिज ऊर्जा है इलेक्ट्रॉन की वो भी बढ़ जाएगी। तो उत्सर्जन इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा क्या होगी, तो गतिज ऊर्जा जो होगी वो आपकी बढ़ेगी। तो इसको देखो कैसे होगा, इसकी इक्वेशन बनाते हैं। इनिशियली जब आपके लैम्डा यूज कर रहे हैं तो आपकी फर्स्ट इक्वेशन बन रही एनर्जी होती एच म्यू यानी कि एस सी अपॉन लैम्डा। तो इस समय जो है लैम्डा आपतित कर रहे हैं तो गतिज ऊर्जा अधिकतम होगी के, और इसका जो वर्क फंक्शन कार्यफलन है that is phi हो गया। This is equation 1 हो गया। अब आप क्या कर रहे हैं, वेवलेंथ चेंज कर रहे हैं, तो अब आपका S C upon N lambda आपका हो गया। तो अब काइनेटिक एनर्जी मान लो कि अब न्यू काइनेटिक एनर्जी जो है वो इलेक्ट्रॉन की जो नई गतिज ऊर्जा होगी वो के डैश होगी। फाई तो वही रहेगा क्योंकि ये तो सतह की प्रकृति होती, ये दूसरा हो गया। आप इसमें वैल्यू पुट करें तो देखो वन बाई एन तो ये as it is S C upon lambda की वैल्यू यहां से डालें तो के एस सी अपॉन लैम्डा की वैल्यू के plus phi equals to K dash plus phi. हमें के डैश निकालना है तो के डैश इक्वल्स टू ये हो गया K by N plus phi by N minus phi. अब ये वाली वैल्यू जो है एन की वैल्यू लेस देन 1 होने की वजह से ये वैल्यू आपकी फाइव से ज्यादा होगी, तो ये पूरी वैल्यू क्या होगी, ये पूरी वैल्यू पॉजिटिव होगी। तो K dash plus K, K dash equals to K by N plus any value that is delta phi, ये डेल्टा फाई पॉजिटिव होगी। तो के डैश की वैल्यू के बाई एन से ज्यादा है या नहीं है, बिल्कुल है, तो राइट आंसर होगा more than K by N. Next है, a bar magnet of magnetic moment tens to power 4 ampere meter square is free to rotate in a horizontal plane. The work done in rotating the magnet slowly from a direction parallel to a horizontal magnetic field of 4 multiplied by 10 to power minus 5 Tesla to a direction 60 degree from the field will be. देखिए आपको यहां पर क्या दिया हुआ है, 10 एम्पियर मीटर स्क्वायर, जिसकी यूनिट जूल पर टेस्ला भी होती है, चुंबकीय आघूर्ण का एक छड़ चुंबक क्षैतिज तल में स्वतंत्रतापूर्वक घूम सकता है। इसको चार इंटू दस की घात माइनस पांच टेस्ला के क्षैतिज चुंबकीय क्षेत्र में इस छड़ चुंबक को क्षेत्र की समांतर दिशा से 60 डिग्री तक घुमाते हुए किया गया कार्य होगा। तो भाई ये इस तरह से, ये बार मैग्नेट इस तरह से हो गया, ठीक है, ये इसकी एम की दिशा होगी और बी भी इसी दिशा में। आप इसको ऐसे रोटेट कर रहे हैं तो ये 60 डिग्री आपने इसको ऐसे रोटेट किया तो कितना कार्य करना पड़ेगा। तो ये होता है work done equals to M B cos theta initial minus cos theta final. ये work done by external agent होता है। तो एम आपको दिया हुआ है 10 की घात 4, बी आपको दिया हुआ है 4 इंटू दस की घात माइनस पांच, कोस थीटा इनिशियल, ये थीटा इनिशियल एम और बी के बीच में एंगल 0, कोस 0 माइनस किस डिग्री तक लगे, 60 डिग्री तक। तो ये आपके जो वर्क डन होगा ये तो हो गया चार बटे दस, ठीक है, कोस 0 की वैल्यू 1 माइनस वन बाई टू, तो ये आपका दो बटे दस आ गया, यानी कि 0.2 जूल। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन 1। नेक्स्ट है, एक gamma ray photon is emitted. Option are after ionization of an atom, due to conversion of a neutron into a proton in the nucleus, after de-excitation of a nucleus, due to conversion of proton into a neutron in the nucleus. देखिए एक गामा किरण फोटोन उत्सर्जित होती है परमाणु के आयनित होने के बाद, बिल्कुल नहीं जी। नाभिक में एक न्यूट्रॉन के प्रोटॉन में परिवर्तित होने के बाद नहीं, ठीक है। नाभिक के उत्तेजित होने के बाद, तो हमें पता है जब भी नाभिक एक्साइटेड स्टेट में होता है, वापस डी एक्साइटेड होता है, वापस अपनी पूर्व अवस्था में आता है, तो ये क्या होता है, गामा किरण को उत्सर्जित करता है। राइट आंसर होगा ऑप्शन 3, नाभिक में प्रोटॉन के न्यूट्रॉन में परिवर्तन होने के कारण गामा उत्सर्जित नहीं होता। तो ये एक फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन हुआ, theoretical based question. Next, next, the energy level of a certain atoms for first, second and third level are E, comma 4E by 3 and 2E respectively. A photon of wavelength limit, uh, a photon of wavelength lambda is emitted for a transition three is to one. What will be the wavelength of emission for transition two is to one?
देखिए आपको यहाँ पर किसी निश्चित परमाणु के फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड ऊर्जा स्तर की ऊर्जाएं क्रमशः E, four E by three तथा टू ई आपको दी हुई है। जब संक्रमण 3 से 1 होता है तो उत्सर्जित तरंगदैर्ध्य लैम्डा है, तो 2 से 1 में तरंगदैर्ध्य कितनी होगी हमें ज्ञात करनी है। तो सबसे पहले 3 से ए में बात करें तो डेल्टा ई इक्वल्स टू क्या होता है, एस सी अपॉन लैम्डा होगा, ठीक है, एस सी अपॉन लैम्डा। तो डेल्टा ई आपका 3 से 1 में आ रहा है, तो 3 से 1 में आ रहा है तो 3 में कितनी है टू ई और 1 में कितना ई, इन दोनों का डिफरेंस कितना हो गया two E minus E, S C upon ये कितना दिया हुआ है इसमें, ये एस सी अपॉन लैम्डा दिया हुआ है, ठीक है। तो ये ई इक्वल्स टू आ गया S C upon lambda, this is equation number 1। अब हम 2 से 1 में आ रहे हैं, 2 से 1 में यानी कि डेल्टा ई हो गया four E by three minus E equals to, अब वेवलेंथ होगी एस सी अपॉन ये लैम्डा डैश हो जाएगी, energy S C upon wavelength lambda dash. तो ये आपके E by three S C upon lambda dash, ये इक्वेशन 2 आप डिवाइड कर दें तो ये आप वैल्यूज की पुट करेंगे तो S C upon three lambda S C upon lambda dash, S C cancel, तो लैम्डा डैश इक्वल्स टू आ रहा है 3 लैम्डा। तो राइट आंसर होगा option 4। Next question, two electrons are moving with same speed v. One electron enter a region of uniform electric field while the other enter a uniform enter a region of uniform magnetic field. Then after some time, if the de Broglie wavelength of the two are lambda 1 and lambda 2, then देखिए आपको यहाँ पर दिया हुआ है दो इलेक्ट्रॉन समान चाल v से गति कर रहे हैं। ये दो इलेक्ट्रॉन है, एक इलेक्ट्रॉन ये, एक इलेक्ट्रॉन ये, इन दोनों की चाल अभी v है। जब चाल v है तो दोनों की वेवलेंथ भी क्या होगी, सेम होगी। तो यहां पर P इक्वल्स टू होता है एस सी अपॉन लैम्डा, तो P जब दोनों का सेम है, इलेक्ट्रॉन का मास, इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी यानी कि मोमेंटम सेम है, एस सी कांस्टेंट होता है तो दोनों का लैम्डा भी सेम होगा। अब दो इलेक्ट्रॉन समान चाल v से गति कर रहे हैं, एक इलेक्ट्रॉन समान विद्युत क्षेत्र में, अब ये समान विद्युत क्षेत्र में गति करता है, जबकि दूसरा इलेक्ट्रॉन समान चुंबकीय क्षेत्र में प्रवेश करता है। अब ये समान चुंबकीय क्षेत्र में कैसे प्रवेश कर रहा है, हो सकता है ये विद्युत क्षेत्र की दिशा में जा रहा हो, सकता है विद्युत क्षेत्र के विपरीत दिशा में जा रहा है। तो अगर ये विद्युत क्षेत्र की दिशा में जाएगा तो इलेक्ट्रॉन पे जो बल लगते हैं विद्युत क्षेत्र की विपरीत दिशा में लगते हैं, तो ये रिटार्ड होगा, तो इसकी वेलोसिटी डिक्रीज होगी। वेलोसिटी डिक्रीज होगी तो हमें पता है P equals to S C upon lambda, ये डिक्रीज होगी तो लैम्डा आपका बढ़ जाएगा, ठीक है। और अगर यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरफ है, ये इस दिशा में जा रहा है, इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरफ है, तो इसका वेलोसिटी इलेक्ट्रिक फील्ड के अपोजिट डायरेक्शन में, तो इस पे फोर्स भी उधर ही लगेगा, तो ये एक्सेलरेटेड होगा, तो इसकी स्पीड क्या होती जाएगी, इंक्रीज होती जाएगी। इंक्रीज होगी स्पीड तो लैम्डा आपका क्या होगा, डिक्रीज होता जाएगा। तो यहां पर आपका जो लैम्डा होगा वो हो सकता है डिक्रीज हो, हो सकता है इंक्रीज हो, ठीक है। अब यहां पर चुंबकीय क्षेत्र की बात करें तो चुंबकीय क्षेत्र में जब ये प्रवेश करता है चुंबकीय क्षेत्र में, तो जब चुंबकीय क्षेत्र में जब ये प्रवेश करता है तो ये तो वृत्ताकार पथ पर नियत चाल से गति करता है, चाल नियत। तो यहाँ पर चाल नियत होने की वजह से जो वेवलेंथ होगी वो भी आपका P equals to S C upon lambda, V नियत है तो लैम्डा आपका नियत रहेगा। तो यहाँ पर आपका जो पहले लैम्डा था पहले केस में मैग्नेटिक फील्ड में, वो बाद में भी उतना ही रहेगा। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4। हो सकता है लैम्डा 1 की वैल्यू लैम्डा 2 से कम हो, ठीक है, डिपेंड करता है इलेक्ट्रिक फील्ड में किस तरह से एंटर कर रहा है। हो सकता है लैम्डा 1 की वैल्यू लैम्डा 2 से ज्यादा हो, डिपेंड करता है फील्ड के डायरेक्शन पे। तो राइट आंसर हो जाएगा option 4। Next question, the dominant mechanism for motion of charge carriers in forward and reverse biased silicon PN junctions are. Options are, option 1, drift in forward bias, diffusion in reverse bias. Option 2, diffusion in forward bias, drift in reverse bias. Option 3, diffusion in both forward and reverse bias. Option 4, drift in both forward and reverse bias. देखिए आपको सिलिकॉन पीएन संधि में अग्र तथा पश्च बायस में आवेश वाहकों की गति की प्रभावी क्रियावृद्धि होगी। तो देखो यहां पर इस तरह से ये आपके P और ये N हो गया। आप यहां पर इसको फॉरवर्ड बायस में कनेक्ट करते हैं तो ये जो होता है आपका इस तरफ ये फ्लो होता है, तो ये होता है आपका डिफ्यूजन इन फॉरवर्ड बायस यानी कि P to N, ठीक है। और जब आप यहां पर इसको रिवर्स बायस में कन्वर्ट करते हैं तो ये होता है ड्रिफ्ट इन रिवर्स बायस यानी कि एन टू पी। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन 2, अग्र बायस में विसरण तथा पश्च बायस में अपवहन। This is the theoretical conceptual based question. Next question, a dip needle lies initially in the magnetic meridian when it shows an angle of dip theta at a place. The dip circle is rotated through an angle x in the horizontal plane and then it shows an angle of dip theta dash. Then tan theta dash upon tan theta is. देखिए क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है, जब चुंबकीय सुई को चुंबकीय यामोत्तर में रखा जाता है तो ये थीटा नति कोण प्रदर्शित करता है, ठीक है, यानी कि मैग्नेटिक फील्ड से ये मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन में इस समय ये चुंबकीय यामोत्तर में होगी, हॉरिजॉन्टल से थीटा कोण पर होगी। यदि नतिवृत्त को क्षितिज तल में एक्स कोण से चुंबकीय यामोत्तर से थीटा कोण पर घुमाया जाता है तो नति कोण थीटा डैश हो जाता है। तो आभासी नति कोण हो गया थीटा डैश। तो हमें पता है आभासी नति कोण tan theta dash equals to होता है tan theta upon cos जिस एंगल से आपने प्लेन को रोटेट किया है that is x. तो यहां पर tan theta dash upon tan theta equals to one upon cos x, ये राइट आंसर हो जाएगा। तो राइट आंसर होगा option 1, tan theta dash upon tan theta equals to 1 upon cos x. आई बात सुन, चलिए next question. Next question, now section B. This section contain 15 multiple choice questions. Out of these 15 questions, you can choose any 10 questions to attempt. You will be awarded 4 marks for correct answer and minus 1 marks for incorrect answer. Unanswered, unattempted questions will be given no marks. Okay, तो देखिए क्वेश्चन क्या है। Question number, a body covered 2 meter in first 2 second and 14 meter in the next 4 second in same direction. Its velocity in meter per second after 7 second from start will be. देखिए आपको एक पिंड प्रथम 2 सेकंड में 2 मीटर, तो ये एक पिंड ले लो, ये एक पिंड है t equals to 0 पर प्रथम 2 सेकंड, तो इसको लगा यहां से यहां तक t 2 second, इसमें ये कितना चल रहा है, ये चला है 2 मीटर मूव किया। अगले 4 सेकंड में समान दिशा में 14 मीटर चलता है, तो अगले 4 सेकंड यानी कि t equals to 6 second हो गया, 4 सेकंड नेक्स्ट। अब ये कितना चला, 14 मीटर मूव कर रहा। प्रारंभ से 7 सेकंड के पश्चात पिंड का वेग होगा, तो अब t equals to 7 पर, ये t equals to 7 पे आपको इसकी वेलोसिटी फाइंड आउट करनी। क्वेश्चन ये, तो भाई यहां पर इनिशियल वेलोसिटी इसकी u है, तो आप यहां पे फर्स्ट 2 सेकंड में इसका डिस्प्लेसमेंट 2 है, तो डिस्प्लेसमेंट की equation s equals to ut plus half at square लगा, ये डायरेक्शन पॉजिटिव ले लिया तो डिस्प्लेसमेंट हो गया 2, initial velocity u time 2 plus half a positive और 2 का स्क्वायर, तो ये इक्वेशन आई 2 equals to two u plus two a, ये इक्वेशन I, this is equation number 1। Now next equation, next next equation आप फॉर्म करते हैं, ये इनिशियल से टोटल डिस्प्लेसमेंट 6 सेकेंड के लिए, तो ये आपका हो गया 2 प्लस 14 डिस्प्लेसमेंट हो गया 16, इनिशियल वेलोसिटी u time लगा 6, तो ये 6u plus half a और t का स्क्वायर मीन 6 का स्क्वायर 36, तो ये आपके 16 equals to 6u plus 18a, this is equation number 2। आप 1 और 2 को सोल्व करें तो देखिए हम इसको क्या करते हैं, यहां पर इसको 3 से मल्टीप्लाई करके यहां लिख देते हैं, तो ये 6 3 से मल्टीप्लाई किया 6 हो गया, ये कितना हो गया आपका, ये भी 6u हो गया प्लस ये 3 से किया तो ये 6a हो गया, आप माइनस कर दें, ये कैंसिल हो गया, तो ये आपका 10 ये आपका, अ, 18 माइनस 6 हो गया 12 ए, तो ए की वैल्यू आ गई आपके फाइव बाई सिक्स आ गई, ए आ गया five by six metre per second square, ये आ गया। अब 7 सेकंड पे निकालना है तो v equals to u plus A T लगा, तो v velocity होगी, u initial अभी आपको फाइंड आउट करना है, u अभी अननोन है, तो इस a की वैल्यू इस इक्वेशन के अंदर रखो, तो 2 equals to two u plus two, a की वैल्यू है फाइव बाई सिक्स, ये 3 हो गया, तो two u equals to two u equals to two minus five by three, तो ये वन बाई थ्री, तो u की वैल्यू आ गई ये वन बाई थ्री, तो ये आ रही है u की वैल्यू वन बाई सिक्स आ गई, u की वैल्यू वन बाई सिक्स आ रही है, ये u की वैल्यू वन बाई सिक्स होगी, तो आप v equals to u plus A T, initial velocity one by six, v equals to u plus a कितना हो गया फाइव बाई सिक्स और टाइम कितना है 7, तो ये हो गया थर्टी सिक्स अपॉन सिक्स और ये आ रहा है 6 मीटर पर सेकेंड। तो राइट आंसर होगा option 2। Next question, find the acceleration of 3 kg mass when acceleration of 2 kg mass is 2 meter per second square as shown in figure. देखिए चित्र में 2 किलोग्राम द्रव्यमान का त्वरण 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, तो 3 किलोग्राम द्रव्यमान का क्या होगा। देखो यहाँ 10 न्यूटन लग रहा है, तो 10 न्यूटन आप इधर की तरफ 2 केजी पे लगा रहे हैं, तो इसका 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, तो इधर पीछे की तरफ क्या लगेगा, स्प्रिंग फोर्स लगेगा के एक्स, इस पे भी लगेगा के एक्स, तो इस पे नेट फोर्स हो गया 10 minus K x equals to 2 multiply by 2, तो के एक्स इक्वल्स टू कितना हो गया 6 हो गया, 10 माइनस 4 6 आ गया। तो इस पे फोर्स कितना लगेगा के एक्स, तो के एक्स इक्वल्स टू इसका मास हो गया 3, इसका एक्सेलरेशन, तो ये 6 इक्वल्स टू थ्री ए, तो ए इक्वल्स टू कितना हो गया ये सिक्स बाई टू यानी कि 3 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। आ, इसका मास हो गया, आ, के एक्स इक्वल्स टू कितना है, के एक्स इक्वल्स टू आया हमारे पास 6 इक्वल्स टू थ्री ए, मास 3, तो ए इक्वल्स टू कितना हो गया सिक्स बाई थ्री यानी कि 2, तो ये राइट आंसर हो जाएगा option 2, 2 metre per second square. Next question, question is four identical spheres are perfect elastic collide with each other. The initial velocity of A and D are VA I meter I cap meter per second and VD equals to minus 2 I cap meter per second. Then final velocity of A and D after successive collision. हमें पता है इलास्टिक कोलिजन में जब भी ये आपस में कोलिजन करते हैं, कोलिजन के बाद क्या होते हैं, ये आपस में एक दूसरे से वेग एक्सचेंज कर लेते हैं, वेलोसिटीज एक्सचेंज कर लेते हैं। तो सबसे पहले ये यहाँ पर इसकी वेलोसिटी आई, तो ये 1 है यानी कि ये इसको दे देगा 1 मीटर पर सेकेंड, ये रेस्ट पे आ जाएगा। ये इसको इस डायरेक्शन में नेगेटिव में, तो इसको इस डायरेक्शन में दे देगा 2 मीटर पर सेकेंड, दे दिया।
अब ये आपस में एक्सचेंज, ये दोनों टकराएंगे, मास सेम है, वापस एक्सचेंज करेंगे तो इसका इधर हो गया 2 मीटर पर सेकंड, इसका इधर हो जाएगा अब 1 मीटर पर सेकंड। अब ये इससे जाके टकराएगा, इसको दे देगा इधर 1 मीटर पर सेकंड और इसको मिल जाएगा इधर की तरफ फाइनली 2 मीटर पर सेकंड और ये रेस्ट पे आ जाएंगे। तो ए का तो हो गया नेगेटिव में minus two I metre per second और वीडी का हो गया 1 मीटर पर सेकंड। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 4। तो राइट आंसर है ऑप्शन 4। नेक्स्ट है, a metre stick is balanced on a knife edge at its centre. When two coins each of mass 5 gram are put on, uh, put one on top of the other at the 12 centimeter mark, the stick is found to be balanced at 45 centimeter. What is the mass of a meter stick? देखो, एक मीटर छड़ को इसके केंद्र से क्षुद्र सिरे पर संतुलित करते हैं, यानी कि ये आपको एक मीटर स्टिक ये ऐसे दी हुई है, इसकी कोई लंबाई है, एक मीटर की लंबाई मीटर है, तो एक लंबाई मीटर है, तो इसकी ये 50 सेंटीमीटर पे अभी ये यहाँ पर ऐसे बैलेंस्ड है इस पॉइंट पे, ठीक है, ये बैलेंस्ड है। अब यहाँ पर बोल रहे हैं दो सिक्के 5 ग्राम को एक के ऊपर दूसरे को 12 सेंटीमीटर की स्थिति, यानी कि यहां से 12 सेंटीमीटर की दूरी पर आप एक के ऊपर एक 5-5 ग्राम के दो सिक्के रख देते हैं। छड़ अब यहां पर संतुलित नहीं होगी, इसको क्या करेंगे, यहां पर 45 पे संतुलित करेंगे। तो अब ये जो नाइफ 45 सेंटीमीटर पे आपको लगानी पड़ेगी, तो छड़ का द्रव्यमान कितना होगा हमें निकालना है अभी ये संतुलन की अवस्था में। तो भाई ये इस तरह से ये 1 मीटर, अभी अब आपने जब इसको, ये 0 है, ये 100 सेंटीमीटर है, ये यहां पर आपने 12 पे दो सिक्के रख दिए, 5 5 यानी कि टोटल 10 ग्राम हो गया। ये कितनी होगी, 12 सेंटीमीटर पे रख दी। अब इसका ये केंद्र यहाँ है, इस पे इस तरह नीचे की तरफ क्या लगेगा, mg लगेगा, द्रव्यमान केंद्र, जो कि 50 सेंटीमीटर पे होगा। अब आप 45 पे इसको क्लिकित कर देते हैं, यानी कि 45 सेंटीमीटर पे ये लगा देते हैं, आप ब्रिज नाइफ लगा देते हैं, तो ये कितना हो गया, 5 सेंटीमीटर हो गया। अब ये इस पॉइंट के अबाउट इक्विलिब्रियम में, इक्विलिब्रियम यानी कि ये हॉरिजॉन्टल में रोटेशनल इक्विलिब्रियम में, तो नेट टॉर्क जीरो हो गया। तो इस पे नीचे की तरफ इधर की तरफ टो वन लगेगा, ये इस पॉइंट के अबाउट इधर रोटेट कराएगा, तो ये वाला इसको इधर की तरफ रोटेट कराएगा, तो tau one equals to tau two हो जाएगा। चलो टो वन निकालो, ये 45 है, ये 45 तो आपके आ, 45 में से 12 माइनस हुआ 3 और 4 में से 1 गया आ, 3, ये 33 आ गया। तो यहां पर ये जो फोर्स है आपका टो वन, ये तो हो गया 10 ग्राम मल्टीप्लाई बाय, ठीक है, 10 ग्राम मल्टीप्लाई बाय ये डिस्टेंस कितनी होगी 33, तो ये तो हो गया टो वन। ये कितना है आपका मास एम, ठीक है, ये मास एम हो गया, आप टेन जी लिख सकते हो यहाँ, टेन जी मास एम जी लिख दो, ये एम जी हो गया force multiply by perpendicular distance क्या हो गया 5, जी से जी कैंसिल हो गया, 5 से ये 2 हो गया, तो एम इक्वल्स टू कितना आ गया 66 आ गया। तो राइट आंसर होगा 66 ग्राम।
तो इस पे नेट टॉर्क जीरो किया है। Next, a tuning fork vibrating with a sonometer having a wire of length 20 centimeter produce 5 beats per second. The beat frequency does not change if the length of the wire is changed to 21 centimeter. The frequency of the tuning fork must be. देखिए यहाँ पर एक स्वरित्र द्विभुज को 20 सेंटीमीटर लंबी तार की सोनमापी के साथ कंपित करने पर 5 विस्पंद प्रति सेकंड उत्पन्न होते हैं। अब तार की लंबाई 21 सेंटीमीटर कर दी, बढ़ा दी लंबाई, तो आपको पता है यहाँ पर n proportional 1 upon L होता है, किसमें, सोनोमीटर में। 21 सेंटीमीटर कर दी जाए तो विस्पंद आवृत्ति अपरिवर्तित रहती है, यानी कि जो डिफरेंस होगा आवृत्ति का वो अभी भी वही रहेगा जो पहले था 5। तो स्वरित्र की आवृत्ति होगी, ज्ञात करें। देखिए कैसे, हमें पता है सोनोमीटर जो होता है n is proportional 1 upon L होता है, ठीक है। तो पहले लंबाई कम है 20 सेंटीमीटर, तो लंबाई कम होने की वजह से इसकी आवृत्ति ज्यादा है, तो आवृत्ति ज्यादा है तो यहां पर n is proportional L हो गया, तो ये आपका N1 L1। तो सोनोमीटर की पहले जो आवृत्ति है वो N1 और लंबाई L1 20 है। अब आपने इसकी लंबाई 21 कर दी तो आवृत्ति होगी N2 is proportional 1 upon L2, तो N1 upon L, N1 upon N2, N1 upon N2 equals to क्या हो गया, L2 upon L1, ये हो गया, ठीक है। अब देखो भाई, पहले आपकी आवृत्ति है N1 जब लंबाई है आपकी 20 सेंटीमीटर, ठीक है। इन दोनों का अंतर, जब लंबाई कम है तो आवृत्ति ज्यादा, तो N1 और N यानी कि जो स्रोत की आवृत्ति है वो है N, इनका जो डिफरेंस है वो कितना है, 5 दे रखा, ठीक है। ये दोनों का जो डिफरेंस है वो 5 है। आई बात सुन। अब आपके यहां पर ये N1 और N2 आ गया। अब आपने क्या किया, इसकी आवृत्ति को, लंबाई को जो है बढ़ा दिया, आवृत्ति घटेगी, आवृत्ति घटेगी तो अब जो स्रोत की n माइनस एन टू वो भी कितना रहेगा, 5 ही रहेगा। तो ये n माइनस एन टू भी 5 ही रहेगा। तो कुल मिला के बात है जो डिफरेंस है वो कितना है, 5 है। तो n one minus N five है, n माइनस एन टू भी क्या है, 5 है। हम इसको क्या करते हैं, रीअरेंज कर लेते हैं। तो रीअरेंज करें तो एन वन की वैल्यू तो आ रही है एन प्लस फाइव और एन टू की वैल्यू क्या आ रही है, एन माइनस फाइव। ये N one upon N two यहां रख देते हैं, तो N one upon N two N plus five upon N minus five, ठीक है। L two upon L one यानी कि इक्कीस अपॉन बीस हो गया, तो इक्कीस अपॉन बीस हो गया। क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो बीस एन प्लस हंड्रेड इक्वल्स टू इक्कीस एन माइनस ये हो गया आपका एक सौ पाँच, ये आके इधर दो सौ पाँच हो जाएगा, एक सौ, सौ प्लस एक सौ पाँच दो सौ पाँच, और ये एन रह जाएगा। तो एन आ रहा है आपका 205, तो स्वरित्र की आवृत्ति होगी 205। राइट आंसर होगा ऑप्शन 3। Next question.
नेक्स्ट है two spherical black bodies of radii R1 and R2 and with surface temperature T1 and T2 respectively radiate the same power, then R1 upon R2 must be equal to। देखो दो R1 व R2 त्रिज्या की गोलीय कृष्णिका क्रमशः T1 तथा T2 तापमान पर समान शक्ति विकिरित करती है, तो R1 upon R2 किसके बराबर होना चाहिए? तो देखिए हमें पता है ये रिलेशन होता है E equals to sigma T4। E क्या होता है? Energy per unit area per unit time, that is sigma T4। अब Q by T equals to होता है सिग्मा A T4। अब Q by two, Q by T क्या होती है? शक्ति होती है, तो बोल रहा है समान शक्ति विकिरित करती है, तो यहां पर Q by T same है तो सिग्मा तो कांस्टेंट है, तो ये रिलेशन हो जाएगा A one T one four equals to, sigma तो कांस्टेंट है, A one T one four equals to A two T two four. A क्या है? शक्ति है, ठीक है, तो आर वन गोलीय कृष्णिका यानी कि स्फेरिकल ब्लैक बॉडीज, ठीक है, two spherical black bodies of radii R one and R two and with surface temperature. तो यहां पर गोलीय कृष्णिका है, तो एरिया कितना हो गया इसका पृष्ठीय four pi R one square T one four, four pi R two square T two four, four pi cancel, तो आपसे R one upon R two, तो ये R one upon R two का square equals to T two upon T one power four. आपसे R one upon R two, तो इससे ये दो रहा, तो T two upon T one का होल स्क्वायर, तो राइट आंसर हो जाएगा option 2। Next question, next है an ideal Carnot engine whose efficiency is 40% receive heat at 500 Kelvin. If the efficiency is to be 50%, the intake temperature for the same exhaust temperature is. आपको दिया हुआ एक आदो, एक आदर्श कार्नोट इंजन की दक्षता 40% है, जो कि 500 केल्विन ताप पर उष्मा प्राप्त करता है, 500 केल्विन पर उष्मा प्राप्त करता है इस ताप पर। इसकी दक्षता 50% हो जाए तो समान निष्कासित ताप के लिए उष्मा प्राप्त ताप होगा, ज्ञात करें। देखिए भाई, आपको एफिशिएंसी का फॉर्मूला पता है, ये होता है 1 minus T two upon T one multiply by hundred percent, ये होता है। अब आपको इनिशियल 40% दी हुई है, तो 40% 1 माइनस टी टू, तो ये आपको दे दिया 500 केल्विन पर उष्मा प्राप्त करता है, तो टी टू आपका अज्ञात है, ये एग्जॉस्ट है, तो टी वन कितना हो गया आपका, टी वन हो गया हमारा 500 केल्विन, ये 100%। इसको सिंप्लीफाई करें, ये कैंसिल, चालीस बटे सौ यानी कि चार बटे दस ही आ गया, ठीक है। One minus T two upon five hundred, rearrange करें, T two upon five hundred equals to one minus चार बटे दस यानी कि छः बटे दस, ये इससे कैंसिल हो गया, तो टी टू कितना आ गया पचास इंटू छः यानी कि तीन सौ केल्विन। अब ये बोल रहा है यदि दक्षता पचास प्रतिशत समान निष्कासित ताप यानी कि टी टू तो वही रहे, तो अब ऊष्मा प्राप्त ताप क्या होगा, अब टी वन कितना होगा। चलिए भाई फिर एक बार और लगाएं, पचास प्रतिशत, ठीक है, दक्षता पचास प्रतिशत, वन माइनस टी टू वही है, टी टू कितना है तीन सौ। अब आपका ऊष्मा ताप हो गया टी वन डैश इंटू सौ प्रतिशत, ये कैंसिल, ये इधर आ गया एक बटे दो, वन माइनस तीन सौ अपॉन टी वन डैश, तो तीन सौ upon T one dash equals to one minus one by two यानी कि वन बाई टू, तो टी वन डैश हो गया छह सौ केल्विन। तो आपका जो ऊष्मा प्राप्त ताप होगा वो होगा ऑप्शन वन छह सौ kelvin. Next question, two parallel plate capacitors of capacitance C and two C are connected in parallel and are charged to a potential difference V. If now battery is disconnected and medium of dielectric constant K is introduced between the plates of the capacitor C, then the potential between the capacitor plates will become. देखिए आपको दिया हुआ है दो समांतर प्लेट संधारित्र, ये दो समांतर प्लेट संधारित्र जिनकी धारिता C और दूसरी क्या है आपकी ये टू सी है, समान क्रम समांतर क्रम में जुड़े हुए हैं, ये समांतर क्रम में जुड़े हुए हैं। इन्हें वी विभवांतर तक आवेशित किया, ये वी विभवांतर तक आवेशित किया। अब बैटरी हटाकर संधारित्र सी की प्लेटों के मध्य एक के प्रविद्युत का माध्यम पड़ते हैं, तो अब विभवांतर क्या होगा, तो V होता है आपका C one V one plus C two V two initially upon C one plus C two finally. तो सी वन वी वन ये हो गया वी सी, ये हो गया टू वी सी अपॉन, इसमें आपने डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट किसमें डाली आपने संधारित्र सी के बीच में, तो ये हो गया K C plus two C, C common लेके कैंसिल हो गया, तो ये आपका three V upon K plus two आ गया, तो three V upon K plus two right answer होगा option three. Next question, in a Young's double slit experiment the intensity at a point where the path difference is lambda by six, lambda being the wavelength of the light used is I. If I naught denotes the maximum intensity, I upon I naught is equal to, देखो यंग द्विछिद्र प्रयोग में पथांतर लैम्डा बाई सिक्स आपको दिया हुआ, जहां लैम्डा प्रयुक्त प्रकाश की तरंग दैर्ध्य।
वाले किसी बिंदु पर प्रकाश की तीव्रता आई है। तो जहां पर तरंग दैर्ध्य जो पथांतर है वो लैम्डा बाई सिक्स है, वहां पर रिजल्टेंट इंटेंसिटी आपकी आई है। ठीक है, यदि आई नॉट अधिकतम तीव्रता हो तो आई अपॉन आई नॉट का मान कितना होगा। तो पहले हम आई निकाल लेते हैं। तो भाई जो दोनों स्रोत है उनकी तीव्रता है I dash ले लेते हैं, हम I dash ले लिया तो I equals to I dash plus I dash plus two root I dash I dash यानी कि I dash और कॉस फाई। अब फाई की वैल्यू निकालें तो हम यहां पर तुम्हें पता है फाई अपॉन टू पाई यानी कि ये आपका आ, कलांतर phase difference upon two pi equals to ये आपका है पथांतर lambda by six upon lambda, ये इससे कैंसिल हो गया थ्री, तो फाई इक्वल्स टू हो गया पाई बाई थ्री। तो यहाँ पर जो फेज डिफरेंस है जो दोनों के बीच में वो आ गया pi by six, pi by three, pi by three, pi by three cos pi by three one by two, ये इससे कैंसिल हो गया, तो I equals to कितना हो गया थ्री I dash हो गया, हो गया थ्री I dash हो गया। अब आपको बोल रहा है मैक्सिमम कितना होता है, तो मैक्सिमम जो है वो है आई नॉट, तो ये I dash plus I dash plus two I dash और कोस जीरो की वैल्यू कितनी होती है वन, तो ये मैक्सिमम तब होता है जब पथांतर कितना होता है, फेज डिफरेंस कितना होता है जीरो होता है, तो कोस जीरो की वैल्यू वन, तो I naught equals to four I dash आ गया। दोनों को डिवाइड करेंगे तो I upon I naught equals to आ गया three upon four, I dash से I dash cancel हो गया, तो राइट आंसर होगा option four, three by four. Next question, a combination of two thin lenses with focal length f1 and f2 respectively forms an image of distant object at a distance 60 centimeter when lenses are in contact. The position of this image shift by 30 centimeter towards the combination when two lenses are separated by 10 centimeter. The corresponding values of f1 and f2 are. जब दो F1 तथा F2 focus दूरी के दो पतले लेंस पास-पास रखे जाते हैं तो दूर स्थित वस्तु यानी कि अनंत पर रखा स्थित जो वस्तु है उसका प्रतिबिंब 60 सेंटीमीटर पे बनता है। तो वो जो प्रतिबिंब बनेगा वो इन दोनों के एफ इक्विवेलेंट पे बनेगा, यानी कि 60 सेंटीमीटर पे बनता है। तो इन दोनों का जो एफ इक्विवेलेंट है वो 60 सेंटीमीटर दे दिया। जब लेंसों को एक दूसरे से 10 सेंटीमीटर दूर रखा जाता है, सेपरेशन 10 सेंटीमीटर कर दिया जाता है, तब प्रतिबिंब की स्थिति अब 30 सेंटीमीटर यानी कि वस्तु अब अनंत पर है। अब जो एफ इक्विवेलेंट हो जाएगा वो अब आपका जब है इन दोनों के बीच में सेपरेशन 10 सेंटीमीटर का, तो एफ इक्विवेलेंट जो है लेंस का कॉम्बिनेशन एफ तुल्य वो 30 सेंटीमीटर हो जाएगा। तो एफ वन और एफ टू का मान क्या होगा? तो देखो जब दोनों को सटा के रखा हुआ है, दोनों को कांटेक्ट में रखा है, तो one upon F equivalent equals to होता है one upon F one plus one upon F two.
अब आपको दिया वस्तु जब अनंत पे तो कहां बनता है, फोकल लेंथ पे बनती है इमेज, तो ये एफ इक्विवेलेंट है आपका 60, तो ये वन अपॉन सिक्सटी वैल्यू होगी। This is equation number 1। अब इन दोनों के बीच में सेपरेशन 10 सेंटीमीटर कर दिया, तो 1 upon F equivalent dash equals to 1 upon F one plus 1 upon F two minus D upon F one F two, ये रिलेशन होता है। ठीक है, ये किसके इक्वल होगा? अब ये बोल रहा है प्रतिबिंब की स्थिति 30 सेंटीमीटर से लेंस के पास आ जाती है, यानी कि पहले 60 थी, अब 30 सेंटीमीटर पास आ गई, तो 60 माइनस 30 यानी कि 30 ही रह गया, तो ये वन अपॉन थर्टी रह गया। अब वैल्यू आप पुट कर दें, इन दोनों को सोल्व करें तो आपसे पूछा एफ वन एफ टू का मान कितना होगा, तो ये वन अपॉन थर्टी, ठीक है, वन अपॉन ये पूरी वैल्यू किसके इक्वल है, one upon sixty, one upon sixty minus D की वैल्यू क्या है ten, F one F two, तो ये आपके one upon thirty minus one upon sixty equals to minus ten F one F two, LCM लिया सिक्सटी और ये two minus one minus six minus ten upon F one F two, ये आ रहा है माइनस, ये तो हो गया plus one by sixty minus ten F one F two, तो F one F two equals to कितना आ रहा है, माइनस सिक्स हंड्रेड आ रहा है। आप देखें यहाँ पर F one F two minus six hundred, एक इक्वेशन ये होगी, एक इक्वेशन ये होगी, आप इन दोनों को सोल्व करेंगे तो आपको एफ वन एफ टू जो है वो मिलेगा 20 सेंटीमीटर और 30 माइनस थर्टी सेंटीमीटर, तो राइट आंसर हो जाएगा option 2। Next question, if the atom 100 F M 257 follows the Bohr model and the radius of fifth orbit of 100 FM 257 is n times the Bohr radius, then find n. देखिए आपको दिया हुआ है यदि 100 FM 257 परमाणु बोर मॉडल का अनुसरण करता है तथा 100 FM 257 पांचवी कक्षा की त्रिज्या बोर त्रिज्या की n गुना है, तो n का मान कितना होगा ज्ञात करें। तो भाई हमें पता है आर एन इक्वल्स टू होता है n square by Z Bohr radius R naught, ये होता है। अब आप यहां पर जो n है पांच कक्षा n होगी, तो ये आपके आर एन जो है ये n square by Z, n की वैल्यू कितनी होगी 5 का स्क्वायर, जेड कितना हो गया 100 हो गया, और ये बोर रेडियस are not होगी। अब ये बोल रहा है ये किसके n times of R naught, ये दिया हुआ है बोर रेडियस, तो are not से are not, तो n इक्वल्स टू कितना हो गया पच्चीस बटे सौ यानी कि एक बटे चार, तो n की वैल्यू होगी एक बटे चार, तो राइट आंसर हो रहा है ऑप्शन 4।
Next question, assuming the diodes of, uh, to be of silicon with forward resistance 0, the current I in the following circuit. ये आपको सर्किट गिवन है। सो मान लीजिए सिलिकॉन के डायोड का अग्र अभिनति में प्रतिरोध शून्य है, ये अग्र अभिनति में इसमें कोई प्रतिरोध नहीं है, ये फॉरवर्ड बायसिंग, ये रिवर्स बायसिंग में इसका जो है रेजिस्टेंस इसका तो इनफाइनाइट होगा, तो ये तो इसमें तो कोई यूज नहीं होगा। अब आपसे पूछा निम्न में परिपथ में धारा कितनी होगी, तो भाई ये जो है इसका पोटेंशियल बैरियर होता है 0.7 वोल्ट होता है सिलिकॉन का। तो यहां पर ई नेट जो होगा वो कितना होगा, 20 माइनस 0.7 होगा, ठीक है। ये आपका रेजिस्टेंस हो गया, तो I equals to E net upon, ये ई नेट हो गया अपॉन are ये होगा। अब इसका तो जीरो है फॉरवर्ड बायस में, ये तो आपका रिवर्स बायस में, इसमें तो कोई करंट फ्लो नहीं होगा, रेजिस्टेंस इनफाइनाइट है। ई नेट कितना हो गया, ये 19.3 और रेजिस्टेंस है 2 किलो ओम, तो ये आपका 19.3 by 2 tens to power minus three. तो इसको सोल्व करते हैं तो ये आता है 9.6 मिली एम्पियर। तो राइट आंसर होगा option 2। Next, the given figure shows the wave form for two inputs A and B and that for the output C of a logic circuit. The logic circuit is. चित्र में एक लॉजिक परिपथ के निवेश ए तथा बी निर्गत के लिए तरंग रूप में दिखाए गए हैं तथा सी निर्गत को दर्शाता है, तो लॉजिक परिपथ होगा। देखो ये जो ए और बी है ये इनपुट है और ये सी आपका आउटपुट है। तो ये जो इनपुट और ए बी जो इनपुट है उसके लिए जो आउटपुट मिल रहा है तो ये कौन से गेट के लिए हमें ये बताना है। तो देखिए यहां पर ये आपका जीरो सिग्नल, ये भी जीरो सिग्नल, ये भी जीरो आ गया, तो आपका और में भी और एंड में भी होता है, दोनों जीरो जीरो दोनों हो गया। तो यहां पर एंड भी हो सकता है और भी हो सकता है। अगर यहां पर ये जीरो है, ये वन है और यहां जीरो आ रहा है तो ये आपका एंड गेट होगा, ए डॉट बी होगा, तो ये ए डॉट बी हो गया। यहां पर आप देख रहे हैं ये वन, ये जीरो, ये वन, ये जीरो, ये जीरो आ रहा है, जीरो आ रहा है, जीरो आ रहा है, इसका मतलब ये कौन सा होगा आपका एंड गेट होगा, ए डॉट बी। ये वन, ये भी वन और वन डॉट वन यानी कि वन आ रहा है, यानी कि आपका ये होगा आपका एंड गेट। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका एंड गेट, क्योंकि एंड गेट का जो रिजल्ट होता है ये होता है A dot B. Next, next in the reaction one H two plus one H three two H E four zero N one, if the binding energy per nucleon of one H two, one H three, two H E four are X, Y and Z respectively, then energy release in the process is. देखो दी गई अभिक्रिया में यदि one H two, one H three तथा टू एच ई फोर के लिए प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा एक्स वाई जेड है तो अभिक्रिया में उत्सर्जित ऊर्जा होगी। तो यहाँ क्यू मान पूछा है, तो जो क्यू मान होगा वो कितना होगा, ई जो आपका रिएक्टेंट है, ठीक है, उसकी रिएक्टेंट की, ठीक, माइनस ई जो आपके बाई प्रोडक्ट है प्रोडक्ट की, ये रिएक्टेंट, ये तो प्रोडक्ट है, तो ई प्रोडक्ट की और जो ये रिएक्टेंट है इसके माइनस की होगी रिएक्टेंट की। तो प्रोडक्ट आपका कौन है, हीलियम है। तो ये क्यू वैल्यू जो है ये कितने हैं, फोर, कितने न्यूक्लियॉन, फोर, और एक न्यूक्लियॉन की कितनी है, जेड, तो ये फोर जेड होगी माइनस। अब यहां पर ये आपका इसका हो गया टू न्यूक्लियॉन और हाइड्रोजन वन एच टू के लिए कितना है, एक्स, तो ये एक्स हो गया। इसके लिए कितना है, थ्री न्यूक्लियॉन्स, और इसके लिए बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन कितनी है, वाई। तो ये आपके क्यू वैल्यू जो रिलीज होगी four Z minus four Z minus two X minus three Y, four Z minus two X minus three Y, right answer हो गया option two. Next question, a convex glass lens which refractive index is 1.5 of focal length of 8 centimeter when placed in air. What is the focal length of lens when it is immersed in water? देखो एक कांच के उत्तल लेंस को फोकल दूरी वायु में 8 सेंटीमीटर, जब इसको पानी में डुबोया जाता है तो इसकी फोकल दूरी क्या होती है, तो हमें पता है इसकी फोकल दूरी एयर के रेस्पेक्ट में 4 टाइम्स होती है, ठीक है। तो यहाँ पर जो होगी, जो फोकल लेंथ होती है उसके लिए रिलेशन होता है one upon F equals to refractive index of lens with respect to medium minus one, one upon R one minus one upon R two. तो हम जब यहाँ पर इसको वैल्यू पुट करते हैं refractive index of lens with respect to medium, तो यहाँ पर जो इसकी लेंस जो फोकल लेंथ आएगी एफ डैश, ये four times of focal length of in air आएगी। तो ये फोर मल्टीप्लाई बाय एफ कितना है एट, तो ये थर्टी टू सेंटीमीटर हो जाएगी। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन फोर। तो ये आपका जो है DCM test series NEET 2022 का जो मेजर टेस्ट सीरीज है उसका पेपर नंबर थ्री का यहाँ पर डिस्कशन ओवर होता है। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने ये पेपर बहुत अच्छे से अटेम्प्ट किया होगा, ठीक है। यहाँ पर हमने सभी कॉन्सेप्ट को कवर करते हुए इस पेपर को फ्रेम किया होगा। चलिए, तो इसी के साथ इस पेपर को यहाँ पर ओवर किया जाता है। Thank you, जय CLC.